नमस्कार, आप सबका आपकी चैनल में स्वागत है। तो आज sip की जो सीट है उसकी बहुत सारी क्वेरीज थी कि किस तरह से sip की सीट को बना सकते हैं, किस तरह से एडिट कर सकते हैं। तो काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, तो उसके लिए क्या है कि मैं आज डिटेल में वीडियो बना रहा हूँ कि आपको एक एक चीज यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा, किस तरह से आप ये फील कर सकते हैं एंड कैसे आप ये सीट को कॉपी कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको आ, जो sip का ग्रुप है उसमें आपको जाना है एंड आप वहां पे स्टेप वन टाइप करेंगे तो आपको ये, ये मैसेज मिल जाएगा वहां से। तो इस सीट पे आप क्लिक करेंगे तो पहले तो लॉगिन करना पड़ेगा आपको जीमेल में, क्योंकि ये गूगल सीट में सारा डेटा पड़ा हुआ है। तो आपको क्या करना है कि पहले लॉगिन कर लेना है एंड उसके बाद आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको दिखेगा। तो उसमें आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे फाइल में जाके मेक, मेक अ कॉपी के ऊपर क्लिक करना है। मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है स्टेप बाय स्टेप, तो आप उसको फॉलो करते जाएंगे। तो जो ये सीट आप देख रहे हो यहाँ पे, ये सीट पुरानी है, दिसंबर तक की है। बट आपको क्या करना है, आपको जो भी अपना स्टॉक है उसको आपको डालना है। तो इसको लेटेस्ट डेटा को कुछ लेना देना नहीं है। तो आप क्या है कि आपको एडिट करना है तो आप एडिट कर सकते हो, राइट। तो आप कॉपी करके फाइल, आ, इसका एक कॉपी बना के आप वो जो कॉपी बना रहे हो उसमें आप एडिट कर सकते हो। एंड जब आप फाइल कॉपी कर लेंगे इस स्टेप को फॉलो करने के बाद, ये स्टेप कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पे स्टेप चार, तो आपका क्या है कि कंप्लीट हो जाएगा, ऐसी सीट आपकी बन जाएगी। यहाँ पे आप अपना खुद का नाम यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पुराना नेम ही रखा है ताकि किसी को कंफ्यूज ना हो। एंड मैं अभी यहाँ पे आपको एक आ, नई सीट आ, मैंने बना ली है, तो sip करके नाम रखा है। मीन्स इसका मैंने एक कॉपी कर लिया है, यहाँ से फाइल से जाके यहाँ पे मेक कॉपी पे आपको करना है और कुछ नहीं करना है। मेक कॉपी पे आप क्लिक करेंगे तो आपको नाम देना होगा एंड जो भी नाम देंगे उसको आपको ओपन करना है। एंड इस तरह से आप ओपन कर लेना एंड उसके बाद आप एडिट कर सकते हो। इसमें से आप आ, चाहे तो आप यहाँ से रिमूव कर सकते हो कंटेंट, जो भी आपको करना है आप वहां पे ये, ये, ये सारी चीज कर सकते हो, राइट। तो अब आपको करना क्या है मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करता हूँ। ये मैं यहाँ पे आ, तीन चार चीजें हैं यहाँ पे, तीन चार सीट है। मेन यहाँ पे आ, ये दूसरी चीज है raw data and profit book. ये रो डेटा वाली हमारी मेन चीज है जहाँ पे आप डेटा फिल करना होता है। एक यहाँ पे जो भी आप आपने प्रॉफिट बुक करा है तो वो सारी चीजें हैं कि आप आपने कहाँ कहाँ पे प्रॉफिट बुक करा है, तो उसकी सारी डिटेल यहाँ पे फिल आपको आ, करना है, राइट। एंड दूसरा है कि आपको कैलकुलेट करना है कि आपका रिटर्न कितना बना है। एक्स I R R return से हम काउंट करेंगे क्योंकि हम एस I P कर रहे हैं, हर मंथ पे हम ऐड करेंगे, तो जहां से जो भी अमाउंट ऐड करेंगे वहां से ये काउंट होगा। तो इसका कैलकुलेशन है वो वो चीज भी मैं आपको बता दूंगा, राइट। ये ये चीज कहाँ से आती है डैशबोर्ड पे, वो सारी चीज भी मैं आपको बता दूंगा। एंड ये रो डेटा है, आपको क्या करना है कि जैसे कि आपको यहाँ पे है टीसीएस का, मैं थोड़ा सा ये जूम कर देता हूं ताकि आपको दिखाई दे। अभी आपको दिखाई देगा, मैं और जूम कर लेता हूं। अभी आप स्क्रीन पे देखेंगे तो यहाँ पे ये सभी कंपनीज का नाम है, उसके नीचे यहाँ पे बाय प्राइस है, इसके साथ क्वांटिटी है। तो हर एक मंथ पे जैसे जैसे आप ऐड करते जाते हो, जैसे आप देख सकते हो एक मंथ पे यहाँ पे एक क्वांटिटी ऐड करा है, दूसरे में एक क्वांटिटी ऐड करा है, कई बार दो क्वांटिटी ऐड करी है, राइट। ये आपके आपका जितना भी अमाउंट है उसके अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हो, राइट। अभी यहाँ पे आप देखेंगे तो टोटल 23 क्वांटिटी है, यहाँ पे टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट आ जाएगा। ये सारी चीज मैं अभी आपको दिखाऊंगा। अभी जस्ट मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये आ, किस तरह से आता है। जैसे आप यहाँ पे आ, डालेंगे कि अभी चल रहा है सपोज, राइट, अभी आप यहाँ पे डालेंगे टू, तो यहाँ पे 25 हो जाएगा, यहाँ पे 23 है नीचे, वहां पे 25 हो जाएगा। एंड ऊपर टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा, आपका प्रॉफिट चेंज हो जाएगा। एंड ऑटोमेटिकली यहाँ पे भी आप देखेंगे तो यहाँ पे भी 25 क्वांटिटी आ जाएगी, राइट, डैशबोर्ड पे भी। तो जो भी चेंजेस आप यहाँ पे करेंगे रो डेटा में, वो सारी चीजें आपको डैशबोर्ड पे आपको आ, दिखाई देगी, राइट। तो अभी क्या है, ये आ, बहुत ज्यादा स्टॉक्स है इसमें, तो मैं क्या करता हूँ कि ये आप ये आप देखेंगे तो ये धीरे धीरे आप देखेंगे तो जितने स्टॉक है उतना आप क्रिएट कर सकते हो। अभी मैंने आ, छोटा सा बनाया है, जिस किसी को दिक्कत आ रही है कि किस तरह से मैं अपना बनाऊं, तो उसके लिए एक छोटा सा मैंने तीन स्टॉक का ही मैंने यहाँ पे ऐड करा हुआ है। अगर कोई 2000 का sip कर रहा है तो उसको कैसे ये चीज बनानी है, तो वो सारी चीजें मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो पहले क्या करेंगे, पहले आपको जाना है यहाँ पे रो, रो डेटा पे। ओके, रो डेटा में आपको करना क्या है, इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हो। ये जो टू टू कॉलम एक स्टॉक के लिए होगा, उसमें एक बाय प्राइस, एक में आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो एंड नेक्स्ट कॉलम से आपका दूसरा स्टॉक स्टार्ट हो जाएगा। ये फॉर्मेट ऑटोमेटिकली मैं आपको साथ शेयर कर ही रहा हूं, जस्ट आपको एडिट करना है, राइट। आपका कोई भी स्टॉक्स होगा एक्स वाई जेड, तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो उसका प्राइस एंड क्वांटिटी, राइट। तो मुझे सपोज यहाँ पे मैंने यहाँ पे ऑलरेडी, डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस मैंने यहाँ पे ऐड करा हुआ है कि मेरा sip चल रहा है 2000 का, तो वो सारे चीज कहाँ पे आप ये एक्स आई आर आर की एक्स आई आर आर में आप आएंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि, आ, इलेवन, आ, सॉरी, नवंबर 2020 में मैंने 2000 का sip करा है। उसके बाद का मंथ में मैंने सपोज 1800 का करा है, तो आपको 1800 ही लिखना है ताकि आपको एग्जैक्टली यहाँ पे पता चले कि आपको कितना रिटर्न आपको मिल रहा है, राइट। उसके बाद यहाँ पे हर एक मंथ पे आपको जो भी ऐड कर रहे हो जितने अमाउंट, ओके, एग्जैक्ट फिगर आपको ऐड करना है। सपोज आप कोई स्टॉक्स का इस तरह से आया 1897, तो आपको वही फिगर आपको डालना है। अब ये फिगर कहाँ से आएगा 1800, तो आपका sip कितने का कर रहे हो, सपोज आप 2000 का कर रहे हो, राइट। अभी आपको कौन सा स्टॉक ऐड करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो। सपोज मुझे, मैंने ये ऐड करा है, राइट। पहले जो नवंबर 2020 में मैंने ये स्टॉक ऐड करा है, एक्शन कंस्ट्रक्शन 200, 200 पे एंड क्वांटिटी 10। मैंने ये रफली लिया है, एग्जैक्ट प्राइस नहीं है, आपको एग्जैक्ट प्राइस डालना है, इजी टू अंडरस्टैंड हो इसलिए मैंने यहाँ पे 200 प्राइस लिया है। तो 200 प्राइस जो भी प्राइस पे आप बाय कर रहे हो वो डालना है एंड क्वांटिटी डालना। तो टोटल कितना आएगा ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आपको ये फॉर्मूला वगैरह लगाने की जरूरत नहीं है, इसमें आपको छेड़खानी नहीं करनी है, अदरवाइज क्या है कि ये पूरा आपका चेंज हो जाएगा, राइट। आपको सिर्फ ये फील करना है। जैसे आप नेक्स्ट मंथ में वापस सेट करेंगे, सपोज उस टाइम 220 प्राइस थी, राइट। अब आपको करना है 2000 का ही, अगर आप 10 करेंगे तो आपका हो जाएगा 2200 का, राइट। बट आपके पास 2000 ही है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे 9 क्वांटिटी ही करेंगे एंड 220 इंटू 9 जितना होगा, राइट, टू ट्वेंटी इंटू नाइन जितना होगा, सपोज कितना हो रहा है, तो इसका आप मल्टीप्लीकेशन करके यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे 1800 आपको दिखाया था, राइट। तो आप जितना यहाँ पे आप कर रहे हो, सपोज टू ट्वेंटी इंटू नाइन जितना हो रहा है वो अमाउंट आपको डालना। अब बाकी के जो पैसे बचेंगे वो आप नेक्स्ट मंथ में आप यूज कर सकते हो, राइट। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं पेन ले लेता हूँ। अभी आप देखेंगे कि हर मंथ आपको 2000 की एसआईपी आपको करनी है, राइट। अब यहाँ पे 2000 हो गया, ये मंथ में मेरा 2000 हो गया। अब इस मंथ में मेरा 2000 की जगह 1800 ही यूज हुआ, तो 200 मेरा रिमेनिंग रहेगा, वो मैं नेक्स्ट मंथ में यूज करूंगा। तो नेक्स्ट मंथ में मेरे पास होंगे 2200, राइट, उसमें से मेरा होगा। तो आप यहाँ पे देख रहे हो 2200 में से मैंने यूज करे हैं 2190, राइट। अब मेरे पास बचे हैं 10 रुपीज, तो नेक्स्ट मंथ मैं यूज करूंगा 2000 प्लस 10। तो इस तरह से आप कैरी फॉरवर्ड जो बचा है उसको आप कर सकते हो, राइट। तो ये चीज आ, काफी लोगों को समझ में नहीं आ रही थी, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे रो डेटा पे वापस चलता हूँ। अब रो डेटा में मैं ये निकाल देता हूँ यहाँ पे जो मैंने डाला था, राइट। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको हटा देता हूँ जो मैंने अभी डाला है, राइट। अब नेक्स्ट मंथ क्या होगा, नेक्स्ट मंथ आप देखेंगे तो आपके पास कितना था, आप नेक्स्ट मंथ आपके पास 2000 थे। अब मुझे ये स्टॉक सेट करना है, ये तो मैंने ऐड कर लिया पहला वाला। अब दूसरे मंथ मुझे दूसरा कोई स्टॉक ऐड करना है, उसका प्राइस 300 चल रहा है, बट वो आपको 2000 मल्टीपल में आपका हो नहीं रहा, राइट। आप 7 करेंगे तो 2100 हो जाएगा, आप 6 करेंगे तो वो 200 आपका बचेगा। तो जैसे मैंने अभी आपको बताया कि 200 आप नेक्स्ट मंथ में आप यूज कर सकते हो, राइट। तो वो पैसा हमने नेक्स्ट मंथ यहाँ पे यूज कर लिया इस स्टॉक में। तो वो चीज आप एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो यहाँ पे टोटल इन्वेस्टेड मतलब जितना आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हो, यहाँ पे जितना आप डालोगे, सपोज मैंने यहाँ पे डाल दिया आप जैसे जैसे आप डालते जाएंगे ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करता जाएगा। आपने टोटल अभी तक इन्वेस्ट करा है फोर एट फाइव जीरो, ये, ये तीनों का मिला के आपका यहाँ पे फोर एट फाइव जीरो आ गया। टोटल क्वांटिटी आ जाएगा, एवरेज आपका बाय प्राइस आ जाएगा, करंट मार्केट प्राइस। अब करंट मार्केट प्राइस पे यहाँ पे आपको एक कोड डालना पड़ेगा गूगल फाइनेंस का, तो वो चीज भी मैं अभी बता दूंगा कैसे कर, आ, कैसे करना है। तो ये एक फॉर्मूला है एनएसई का, आप गूगल करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा। एनएसई एंड बीएसई कोड आपको बीएसई और एनएसई की साइट से मिल जाएगा। जो भी स्टॉक है उसका कोड होगा वो आपको यहाँ पे डालना होगा, राइट। आप, आप टाइप करेंगे यहाँ पे एनएसई एस कोड तो आपको आ जाएगा वहां पे, अभी आ जाएगा। तो उसके बाद मैं वो चीज आपको दिखा दूंगा, तो आप गूगल भी कर सकते हो, राइट। तो ये, ये आप ऐड कर सकते हो। ये देखो यहाँ पे आपको कोड मिल जाएगा, राइट। इस जगह पे यहाँ पे जो आप देख रहे हो यहाँ पे आपको कोड मिल जाएगा। ये जो है एनएसई कोड है, एनएसई स्लैश, आ, कोलन उसके बाद एस, ये आपको डालना होता है। हर एक स्टॉक्स का आपको मिल जाएगा। जैसे आप यहाँ पे एक्सिस का लिखेंगे तो एक्सिस बैंक का भी आ जाएगा यहाँ पे। तो ये आप कॉपी पेस्ट करके आप डाल सकते हो, राइट। तो ये आपको यहाँ पे डालना है एंड इस दूसरा कुछ चेंजेस नहीं करना है, दूसरा ऐसे ही रखने देना है ताकि करंट मार्केट प्राइस ऑटोमेटिकली वो चेंज होता रहेगा, या तो ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, वो ऑटोमेटिकली ये ले लेगा। ये आपको मैन्युअली नहीं डालना। अगर आपको मैन्युअली करना है तो आपको डेली ये अपडेट करना पड़ेगा, राइट। तो हमने यहाँ पे ये ऑटो अपडेट यहाँ पे <clears throat> आ, कर दिया। एंड वन दूसरा एक कॉलम है डिविडेंड का। अगर आपको यूज करना है कि डिविडेंड का जो अमाउंट आता है वो भी आपको ऐड करना है तो आप कर सकते हो। मैंने जो सीट बनाई है उसमें मैंने यूज नहीं करा है, आप, आपको दिखा देता हूँ। डिविडेंड अमाउंट मैं ऐड नहीं करता हूँ। अगर आपको करना है तो आप ये डिविडेंड अमाउंट आप ऐड कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे मैंने ऐड करके आपको दिखाया कैसे होगा। यहाँ पे मैंने ऐड करा है तो आपका प्रॉफिट किस तरह से होगा कि यहाँ पे कैलकुलेशन ऑलरेडी डाला हुआ है, आप मैन्युअली भी करके देख सकते हो। आप फॉर्मूला डाल दोगे तो ऑटोमेटिकली वो कैलकुलेट होता जाएगा, राइट। तो इस तरह से कैलकुलेट हो, कैलकुलेट हो जाएगा आपका प्रॉफिट।
तो ये देखो मैंने निकाल दिया तो यहाँ पे प्रॉफिट भी चेंज हो गया। सेम वे से आप इस तरह से आप आप कर आ, करके आप यहाँ से स्लाइड करेंगे right hand side right hand side slide करेंगे। राइट हैंड स्लाइड स्लाइड करेंगे तो आपको ये डेटा ऑटोमेटिकली आएगा आ, आ जाएगा। आपको थोड़े से ही चेंज करने पड़ेंगे या फिर आप वापिस यहाँ पे आ, जिस तरह से आपको ऐड करना है आप कर सकते हो। राइट अभी मुझे सपोज यहाँ पे कोई स्टॉक सेट करना है। राइट तो मैं आपको यहाँ पे आपको आ, दिखा देता हूँ किस तरह से आप कर सकते हो। तो आप सीधा इसका क्या है कि आ, यही फॉर्मेट आप यूज कर ले यहाँ से एक होगा पेन फॉर्मेट। तो मुझे ये पूरा क्या है कि दोबारा ये करना नहीं पड़ेगा आपका ये हो गया। अब आपको करना क्या है सिंपल यहाँ पे जो भी डालना है आ, जैसे मैं यहाँ पे कोई भी स्टॉक्स का नाम डाल देता हूँ जैसे रिलायंस मैंने डाल दिया ओके। तो यहाँ पे आप ये कॉपी भी कर सकते हो यहाँ से राइट आपको टाइप नहीं करना है तो ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा और फॉर्मेट आपका सेम ही रहेगा। तो सपोज मैंने मुझे यहाँ पे ऐड करना है अभी चल रहा है कोई भी प्राइस चल रहा है राइट तो अभी यहाँ पे आपको नीचे दिखा नहीं तो वो कैसे आएगा आपको सिंपली इसको सिलेक्ट करना है एंड यहाँ पे जो डॉट दिख रहा है वहां से आपको राइट हैंड साइड में आपको ले जाना है। ये देखो पूरी डिटेल आ गई। अब इसमें आप करेंगे तो यहाँ पे मुझे जो करंट मार्केट प्राइस है वो मेरी सेम दिख रही है एक्सिस बैंक की मुझे करंट मार्केट प्राइस दिख रही है, वो मुझे चेंज करना पड़ेगा। कोड्स राइट यहाँ पे मुझे ये चेंज करना पड़ेगा जो यहाँ पे मैंने डाला हुआ है रिलायंस का होगा तो रिलायंस का आपको डालना होगा। तो आप रिलायंस का कैसे डालेंगे सो रिलायंस का रिलायंस ही है तो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो, आपको लिख देना है रिलायंस। तो अभी आपको रिलायंस की करंट मार्केट प्राइस आपको दिखेगी।
यहाँ पे लोडिंग आएगा। ये देखो अभी उसकी जो भी प्राइस चल रही है टू फोर सिक्स नाइन वो आपको आ जाएगी। आपका डिविडेंड है तो आपको ऐड करना है, नहीं चाहिए तो आप हटा सकते हो एंड इसमें प्राइस ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा, राइट। तो ये बहुत इजी वे से आप कर सकते हो। एंड ये सबका टोटल, मतलब ये सभी स्टॉक्स जो आप देख रहे हो यहाँ पे, इसका टोटल आप यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे क्यों करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि हमें डैशबोर्ड पे ये सारी चीजें ले जानी है तो ये बनाना जरूरी है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे टोटल इन्वेस्टेड, तो इसमें क्या करा है कि ये जो चीज है इसका आपको सम करना है सिंपली, राइट। मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे सीधा सम, सम का आप फॉर्मूला डाल सकते हो। ये कोल, ये रो को आपको सम करना है सिंपली, तो आपका टोटल इन्वेस्टेड आ जाएगा। ऐसा क्यों करना है, क्योंकि ये, ये स्टॉक्स का टोटल इन्वेस्टेड अमाउंट यहाँ पे है, ये स्टॉक्स का टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट यहाँ पे है, तो सभी का यहाँ पे है। अब सबका मुझे टोटल चाहिए तो इन सबका मुझे टोटल करना पड़ेगा, राइट। इसका ये चारों का मुझे सम करना पड़ेगा तभी यहाँ पे ये आएगा। तो ये चीज यहाँ पे करनी है। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको यहाँ पे चेंज हो गया है, आपको नंबर सिलेक्ट करना है, राइट। मैं यहाँ पे नंबर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपने कितना इन्वेस्ट, आ, आप यहाँ पे देखेंगे तो आपका ये तीन ही सिलेक्ट है। आप देखेंगे तो ये तीन स्टॉक्स का ही आपको सम मिल रहा है। तो अब आपको इसको भी ऐड करना होगा, राइट। तो यहाँ पे एच इलेवन आपको यहाँ पे ऐड करना होगा, राइट, फॉर्मूला में। ये छोटा छोटा चेंजेस आपको आ, करने पड़ेंगे। एंड ये ऑलरेडी किया हुआ है, आपको सिर्फ डेटा डालना ही है। अगर आपको बिगिनिंग से आपको अपना ही बनाना है तो आप अपने वे से भी बना सकते हो। ये मेरे वे से जितना मुझे समझ आ रहा था वो चीज मैंने बनाई है। आप आसान कर सकते हो तो आप खुद की ओर से भी बना सकते हो, राइट। अभी current market price, current price मतलब कि कितना इन्वेस्ट, जो अमाउंट अभी करंट मार्केट प्राइस पे चल रहा है, राइट। मतलब ये, ये क्या है कि जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट था वो यहाँ पे आ गया है। मैं यहाँ पे अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आपको एच वन डाल के आपको दिखाता हूँ, राइट। तो यहाँ पे ये देखो अमाउंट ऐड करा तो यहाँ पे चेंज हो गया। अब करंट टोटल प्राइस है, मतलब जो भी अभी करंट मार्केट प्राइस हो रहा है, या तो प्रॉफिट या लॉस। तो मैंने इन्वेस्टमेंट करा था 8340, तो अभी यहाँ पे मुझे कितना प्रॉफिट हो रहा है वो चीज भी मुझे इंक्लूड करनी है यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इस तरह से आ, अभी मैंने इन्वेस्टमेंट करे थे 8340 एंड अभी उसका टोटल चल रहा है 10,325, मतलब जो इसका डिफरेंस है उतना मेरा प्रॉफिट होगा। तो ये सारी चीज भी जरूरी है क्योंकि हमें डेटा चाहिए कि करंट मार्केट प्राइस के बेस पे, आ, टोटल कितना इन्वेस्टमेंट है, राइट। तो इसका डिफरेंस निकालेंगे तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा एंड यहाँ पे आपका परसेंटेज आ जाएगा। अब आपको आना है यहाँ पे, आपको एक्स I R R में भी बता देता हूँ कैसे करना है। एक्स I R की सीट भी रेडीमेड है, तो आपको यहाँ पे ऐड करना है। सपोज आप यहाँ पे फोर्थ कॉलम में आप ऐड कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, ये डेट का जो फॉर्मेट है आपको पहले से सीधा कॉपी करके यहाँ पे ले लेना है। अब इसमें चेंज कैसे करना है, जैसे आप देख सकते हो month date and Y Y Y means year, उसके अकॉर्डिंग आपको चेंज करना है। सपोज आप यहाँ पे आप, आ, ऐड कर सकते हो कि यहाँ पे मंथ एक, सपोज आप 19 जनवरी पे, आ, आज की डेट में सपोज आपने इन्वेस्ट करा है, कितना ऐड करा था अभी हमने यहाँ पे एक क्वांटिटी जो रिलायंस की ऐड करी है वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ 2350 इंटू वन, राइट। तो वो आपको यहाँ पे डालना है। इसका भी ऑटोमेटिक कर सकते हो, वो ज्यादा हो जाएगा, आप ऐड कर सकते हो उसका भी, बट मैंने नहीं करा है, ये मैन्युअली डालने को रखा है। तो आप इसका यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ पे टोटल आ जाएगा, आपका एक्स I R R change हो जाएगा, टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना है, अभी आपका कितना चल रहा है, आपको कितना रिटर्न मिल रहा है एक्स I R form में, वो आपको क्लियरली आपको दिख जाएगा, राइट। इस साइड का अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा, आ, वो कभी बाद में बताऊंगा। आपको सेंसेक्स का आपको साथ में चेक करना है, कंपेयर करना है, तो आप सेंसेक्स का भी आप ऐड कर सकते हो। आप समझ, समझने की कोशिश करना, अदरवाइज मैं सेपरेटली एक्सप्लेन कर दूंगा। तो सेम वे से आप इसका भी यहाँ पे एक्सप्लेन, आ, आपको समझ में आ जाएगा, राइट। अभी एक, एक कॉलम है यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग का, प्रॉफिट बुक का एक सेक्शन है। सपोज आपने एक स्टॉक्स यहाँ पे आपने बुक करा है, उसमें 500 प्रॉफिट, तो आप यहाँ पे इसका बना सकते हो एक अलग सीट में, ताकि आपको भी पता चले कितना आपका प्रॉफिट हो रहा है, राइट। लंबे टाइम में आप देखेंगे कितना प्रॉफिट हो रहा है वो भी आपको दिखेगा, आपका कितना लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, वो सारी चीज यहाँ पे रिकॉर्ड रहेगी। अब आते हैं डैशबोर्ड पे। तो डैशबोर्ड पे किससे फील करते हैं, मैंने यहाँ पे एक ऐड करा हुआ आपको दिखा रहा हूं। अब दूसरा आपको कैसे ऐड करना है, यहाँ पे डेटा हम ये रो वाली डे, रो डेटा करके जो सीट है वहां से हम एक्सट्रैक्ट करेंगे, राइट। तो अपोलो टायर का डेटा कैसे लेना है पहले ये समझ लेते हैं कि ये कैसे आया। ये देखेंगे एवरेज बाय प्राइस, राइट। यहाँ पे आप देखेंगे एवरेज बाय प्राइस, तो एवरेज बाय प्राइस में आपको क्या आ, लिखना है ये देखेंगे तो रो डेटा बी वन थ्री से मैंने डेटा वहां से खींचा हुआ है। तो आप इस सीट में जाएंगे बी वन थ्री, आप देखना होगा वहां पे एवरेज बाय प्राइस जो थी वहीं से मैं ये ऐड कर रहा हूँ, राइट। तो मैं इसमें आपको आ, दिखाता हूँ कि इसमें आप कैसे कर सकते हो, इस, इस जगह पे आप कैसे ऐड कर सकते हो। अपोलो टायर का आप कहाँ से ऐड कर सकते हो, आपको इक्वल टू करना है, आपको जाना है रो डेटा पे, अपोलो टायर का एवरेज बाय प्राइस कहाँ पे है, यहाँ पे, इस पे आपको क्लिक कर देना है एंड वहां पे सीधा एंटर कर देना, राइट। तो क्या होगा, ये देखो यहाँ पे आ गया 300, राइट। तो उसका बाय प्राइस जो था 300 वो हमने रो डेटा की सीट से हमने लिया। टोटल क्वांटिटी भी आप उसी तरह से आप ले सकते हो, उसमें भी आपको करना क्या है, इक्वल टू एंड आपको लेना है यहां से कि अपोलो टायर, ये आपको एक ही बार करना पड़ेगा, बार बार नहीं करना पड़ेगा। जब आप नया स्टॉक लेंगे तभी आपको करना पड़ेगा। तो टोटल क्वांटिटी कितनी है, 6, तो आप एंटर करेंगे। अभी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं इसलिए आपको लग रहा है कि ये तो बहुत समझ में नहीं आ रहा। तो इस तरह से पूरा डेटा आप फिल कर सकते हो, सभी चीज उसमें दी हुई है, राइट। यहां से आप डेटा पूरा ले सकते हो, राइट। सेम वे मैं अभी एक्सप्लेन नहीं करूंगा यहाँ पे। अब आते हैं यहाँ पे, ये, ये काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है कि यहाँ पे कैसे, ये देखो टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना हमने इन्वेस्टमेंट करा है, तो ये कहाँ से हमने लिया है, तो ये हमने लिया है सी थर्टीन। यहाँ पे आप जाएंगे रो डेटा पे, तो रो डेटा में आप जाएंगे तो सी थर्टीन, आप, आप यहाँ से भी कर सकते हो, ये total investment amount raw data से भी आप यूज कर सकते हो, या फिर हमने कहाँ पे करा है, यहाँ से करा है। टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट यहाँ पे आ, आ गया है, तो यहाँ, यहाँ पे कैसे आएगा, तो आपको जाना है ये सीट पे। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट जो यहाँ पे है बी नाइनटीन, यहाँ पे आप ऐड करना है, तो आप यहाँ पे ऐड कर देंगे। मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ, राइट। तो अभी आप यहाँ पे डालेंगे, ये फॉर्मूला डालने की जरूरत नहीं है, आपका ऑटोमेटिकली कंप्यूट हो जाएगा। बट मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो नंबर है आपको ये रो डेटा की सीट से मिलेगा, नेट प्रॉफिट वाला है वो आपको और प्रॉफिट वाले सीट से आपको मिल जाएगा। एंड ये जो है थर्ड, थर्ड रो, उसमें क्या है, ये दोनों का सम है, राइट। आप देख सकते हो N three and N four का। अब करंट टोटल इन्वेस्टमेंट मतलब वो क्या है, तो वो भी आप देख सकते हो कि बी नाइनटीन मतलब रो डेटा से आप ले सकते हो कि अभी कितना अमाउंट पे चल रहा है, राइट। वो चीज भी यहाँ से आप ले सकते हो। उसके बाद है unrealised gain, right. Unrealised gain मतलब अभी जो यहाँ पे ये आपने बाय करा हुआ है तो उसमें आपका अपना यहाँ पे आपका कितना गेन हुआ है, जो आप देख रहे हो यहाँ पे 1985 का आपको दिख रहा है इस जगह पे, यहाँ पे 1985 आप देख रहे हो यहाँ पे स्क्रीन पे, तो वो वाला अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। एंड बाकी का डेटा जो बैलेंस लेफ्ट है वो, वो भी आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगा। आपको फॉर्मूला डाला हुआ है। आ, ये जो N three, N four, N five का जो डेटा है, एन फाइव, एन सिक्स का, वहीं से आपको मिल जाएगा, राइट। एंड ये टोटल वैल्यू है, मतलब आपने इन्वेस्ट करा है 8340 एंड आपका टोटल, आ, अमाउंट क्या है, आपका अनरियलाइज गेन भी आ जाएगा या फिर लॉस जो भी है वो आ जाएगा, राइट। एंड ये वाला जो कॉलम है वो आपको ऐड करना है तो कर सकते हो। ये है डेज, आप कितने टाइम से आपका sip चल रहा है वो आप ऐड कर सकते हो, राइट। एंड ये एक्स आई आर आर का है, वो भी मैंने एक्सट्रैक्ट एक्स आई आर आर की, आ, सीट से मैंने लिया हुआ है। तो आप, आपको क्या करना है, सिर्फ आपको फिल ही करना है डेटा, राइट। आप यही सीट में आप कर सकते हो। ये सीट जो मैंने आपको आपके साथ शेयर करी है, टेन दिसंबर वाली, वो आपको ग्रुप में मैंने डाला हुआ है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप वो चीज आ, ले सकते हो, राइट। तो किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे बताना। आई थिंक एक्सप्लेन कर दिया है मैंने। तो ये सारी चीजें आप थोड़ा सा अपने हिसाब से भी मॉडिफाई कर सकते हो। मैंने जहां तक इजी वे से हो सकता है उतना इजी वे से मैंने डिजाइन करा हुआ है। अगर आपको इनसे भी इजी वे से आपको पता है तो आप मुझे बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, आ, मिलते हैं नेक्स्ट से वीडियो में, और मैं आपको डिटेल में वो चीज़ भी बता दूंगा कि sip के लिए स्टॉक आप कैसे सिलेक्ट कर सकते हो, किस वे से, किस प्लेटफॉर्म से आप आ, सर्च कर सकते हो, कौन-कौन सी चीजें आपको देखनी चाहिए, वो सारी चीज भी आ, एक, एक बार मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। तो आज के लिए इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।